Hello friends, welcome to our YouTube channel top teachers coaching classes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदी पार्ट थर्ड। देखिए, अभी लॉकडाउन चल रहा है तो घर बैठे बैठे लोग डिप्रेश बच्चे डिप्रेशन में आ रहे हैं। पढ़ाई तो करना दूर की बात हो गई, प्रिपरेशन भी बहुत दूर की बात है। अभी तो लोग ये भी नहीं पता चल रहा लोगों को कि दिन कब हो रहा और रात कब हो रही। जब सोने का टाइम होता है तब तो रात भर जगते रहते हैं, जगने का टाइम है तब सोते रहते हैं। ऐसा चल रहा है हाल बच्चों का। सो प्लीज़ इससे बाहर निकलिए। ऐसा मत सोचिए कि हम नहीं पढ़ रहे तो कोई नहीं पढ़ रहा। हमारा कंपटीशन बड़ा है तो कॉम्पिटिटर्स भी बड़े हैं। सो प्लीज़ इस सोच से बाहर निकलिए और आगे बढ़िए और क्वेश्चन कीजिए। क्वेश्चन बहुत अच्छे इस वीडियो में आने वाले हैं आपके लिए। सो प्लीज़ ट्राई कीजिए मेरे साथ और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए तो हम बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर हमारा, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा क्षमताओं का विकास करने का अर्थ है। ऑप्शन ए भाषिक संरचनाओं पर अधिकार, ऑप्शन बी भाषा प्रयोग की कुशलता पर अधिकार, ऑप्शन सी भाषा अनुकरण की कुशलता पर अधिकार, ऑप्शन डी है हमारा भाषिक नियमों पर अधिकार। तो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है। करेक्ट आंसर हमारा क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी। ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि आप नहीं कर रहे तो कोई नहीं कर रहा, ये सब आपकी गलत फहमी है, आपके मन के वहम है। सब कर रहे हैं, सबको आगे बढ़ना है। Option number question number second, निगमन विधि है। हमें निगमन विधि के बारे में बताना है। निगमन विधि क्या है? ऑप्शन नंबर ए है नियम बताकर उदाहरण देना, ऑप्शन बी उदाहरण देकर नियम समझाना, ऑप्शन सी भाषा का अनुरण अनुकरण करने की विधि, ऑप्शन डी बिना उदाहरण दिए भाषा सिखाना। सो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है कि इसका करेक्ट आंसर कौन सा है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, नियम बताकर उदाहरण देना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? Question number third. Question number third में पूछा है, व्याकरण पढ़ाते हुए एक शिक्षक का उद्देश्य नहीं होता है। ऑप्शन ए छात्र भाषिक संरचनाओं का ज्ञान प्राप्त कर सके, ऑप्शन बी छात्र शुद्ध एवं अशुद्ध भाषा में अंतर कर सके, ऑप्शन सी छात्र केवल शुद्ध लेखन कर सके, ऑप्शन डी छात्र शुद्ध उच्चारण कर सके। सो हमें इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे साथ क्वेश्चन कीजिए। इसका करेक्ट ऑप्शन होने वाला है ऑप्शन नंबर सी, छात्र केवल शुद्ध लेखन कर सके। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, व्याकरण शिक्षण की आगमन विधि की विशेषता है।
हमें क्वेश्चन नंबर फोर बताना है कि व्याकरण शिक्षण की आगमन विधि की विशेषता क्या है। चलिए बढ़ते हैं ऑप्शन की ओर। ऑप्शन नंबर ए हमारा पहले नियम बताना, बी पहले नियम का विश्लेषण करना, सी पहले मनोरंजन गतिविधियाँ कराना, ऑप्शन नंबर डी पहले उदाहरण प्रस्तुत करना। तो हमारा इसका कौन सा ऑप्शन नंबर सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, पहले उदाहरण प्रस्तुत करना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक मानक भाषा का संबंध है। ऑप्शन ए सामान्य भाषा से, ऑप्शन बी व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध भाषा से, और ऑप्शन सी क्षेत्रीय भाषा से, ऑप्शन डी स्थानीय भाषा से। सो हमें करेक्ट ऑप्शन बताना है, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होने वाला है। फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे साथ करते चलिए, आपका टेस्ट लग जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि हम प्रिपरेशन में कितना आगे बढ़ चुके हैं, या अगर अभी तक शुरुआत नहीं की है लॉकडाउन की वजह से तो प्लीज़ अब कर दीजिए। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा, व्याकरण की दृष्टि से शुद्ध भाषा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आदर्श वाचन के माध्यम से दूर की जाती है। क्या दूर की जाती है आदर्श वाचन के माध्यम से? सो हमें बताना है इसका ऑप्शन ए पठन संबंधी कठिनाई, बी वाचन संबंधी कठिनाई, सी ए व बी दोनों, या डी श्रवण संबंधी कठिनाई। तो हमें इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। करेक्ट ऑप्शन क्या होने वाला है? आदर्श वाचन का क्या होगा correct answer? Option number B इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आने वाला है हमारा? फ्रेंड्स क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुके हैं और अब भी पॉसिबिलिटी है इसमें से एक या दो क्वेश्चन तो ज़रूर आपके आने वाले हैं इस वीडियो में से। सो प्लीज़ बने रहे हमारे YouTube channel top teachers coaching classes के साथ और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं next question. Question number seven, विविधता से युक्त कक्षा कक्ष में शिक्षक को ध्यान रखना चाहिए। किस बात का ध्यान रखना चाहिए शिक्षक को? ऑप्शन ए शिक्षक शिक्षण विधि का, ऑप्शन बी पाठ्यक्रम का, ऑप्शन सी छात्रों की शैक्षिक अनिवार्यता का, ऑप्शन डी शिक्षण अधिगम सामग्री के प्रयोग का। तो हमें इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। फ्रेंड्स करेक्ट करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? शिक्षण अधिगम की सामग्री के प्रयोग का। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा question number eight. Question number eight है हमारा, यदि किसी कक्षा में शिक्षक अशुद्ध उच्चारण करे तो छात्र क्या करते हैं? हमें इसका आंसर बताना है। छात्र करते हैं, क्या करते हैं छात्र? ऑप्शन ए अशुद्ध लेखन, बी व्याकरण संबंधी त्रुटियां, सी ए व बी दोनों, डी अनुस्वार संबंधी त्रुटियां। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपने गेस कर लिया इसका आंसर क्या होने वाला है।
अगर शिक्षक अशुद्ध उच्चारण करेगा तो छात्र अशुद्ध लेखन भी करेंगे और व्याकरण संबंधी त्रुटियाँ भी करेंगे। सो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा इसका? ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भाषा की क्रमबद्धता से तात्पर्य है। ऑप्शन ए किसी भी रचना में भाषा व्यवस्था, ऑप्शन बी किसी भी रचना में भाषा अव्यवस्था, ऑप्शन नंबर सी व्याकरण संबंधी शुद्धियाँ, ऑप्शन नंबर डी लय और गति का ध्यान रखना। तो हमें इसका ऑप्शन बताना है, क्वेश्चन ऑप्शन कौन सा हमारा करेक्ट होने वाला है? भाषा की क्रमबद्धता से तात्पर्य। तो भाषा की क्रमबद्धता से क्या तात्पर्य होगा? किसी भी रचना में व्यवस्था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? उम्मीद कर रही होंगी आपके ऑप्शन भी करेक्ट निकल रहे होंगे। क्वेश्चन सेकंड टेंथ नंबर, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। ऑप्शन ए बच्चों के परीक्षा संबंधी भय का समाप्त करना, ऑप्शन बी प्रतिदिन परीक्षाएँ लेना, ऑप्शन सी हर महीने परीक्षाएँ लेना, ऑप्शन डी बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। सो फ्रेंड्स प्लीज़ गेस कीजिए आंसर क्या होने वाला है इसका। Option number D, option number D इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा भाषा, बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भाषा आकलन में कौन सा तत्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए सुलेख, ऑप्शन बी भाषिक संरचनाओं पर आधारित प्रश्न, ऑप्शन सी विविध अर्थ वाले प्रश्न पूछना और ऑप्शन डी श्रुतलेख। हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी भाषिक संरचनाओं पर आधारित प्रश्न। फ्रेंड्स प्लीज़ जाग जाइए, अब नींद खोल लीजिए, हमारी एग्ज़ाम की डेट बहुत करीब आ चुकी है, हमें बिल्कुल डट कर खड़ा होना है और इस बार सिलेक्शन पक्का लेना है हमें। So please try. Question number twelve, बच्चों की भाषिक अभिव्यक्ति के आकलन के लिए किस तरह के प्रश्न सहायक नहीं हैं? ऑप्शन ए बहुविकल्पी, बी लघु उत्तरात्मक, सी निबंधात्मक, डी सारांश प्रस्तुत करना। तो हमें इसका करेक्ट ऑप्शन बताना है। हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? ऑप्शन ए बहुविकल्पी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या आने वाला है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रखने से संभव है। किसमें रखा जाता है बच्चों का लेखा जोखा? आई थिंक आपने गेस कर लिया होगा, फिर भी ऑप्शन बताती हूँ। Option A portfolio file, option B उत्तर पुस्तिका, ऑप्शन सी लिखित परीक्षा, ऑप्शन डी मौखिक परीक्षा। तो हम किसमें बच्चों का लेखा जोखा रखते हैं?
Option number A, portfolio file ऐसी है कि बच्चों का स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक का लेखा जोखा रखती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बच्चों की भाषा के आकलन का सर्वाधिक प्रभावी तरीका है। ऑप्शन ए प्रश्नों के उत्तर देना, ऑप्शन बी प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना, ऑप्शन सी श्रुतलेख, ऑप्शन डी लिखित परीक्षा। तो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? फ्रेंड्स प्लीज क्वेश्चन कीजिए हमारे साथ। ऑप्शन बी प्रश्न पूछना और पढ़ी गई सामग्री पर प्रतिक्रिया व्यक्त करना। ऐसा ना हो टाइम निकल जाए उसके बाद पछतावा रह जाए। सो प्लीज़ अभी से मेहनत कर लीजिए, बाद में ज़िंदगी भर पड़ी है सोने के लिए, सोते रहना, ड्यूटी करते रहना। चलिए next question, question number fifteen, बच्चों की भाषा का आकलन करने के लिए सबसे उचित तरीका क्या है? ऑप्शन ए बच्चों की लिखित परीक्षा लेना, ऑप्शन बी बच्चों के भाषा प्रयोग का अवलोकन करना, ऑप्शन सी बच्चों से किताब पढ़वाना और ऑप्शन डी है बच्चों से परियोजना कार्य करवाना। तो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है। फ्रेंड्स उम्मीद कर रही हूँ आपको वीडियो अच्छी लग रही हो। अगर अच्छी वीडियो लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो इसका करेक्ट ऑप्शन है बच्चों के भाषा प्रयोग का अवलोकन करना। चलिए बढ़ते हैं हम अगली क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शिक्षण सहायक सामग्री। ऑप्शन ए ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करते हैं, ऑप्शन बी शिक्षण शैली में रोचकता उत्पन्न करते हैं, ऑप्शन सी है भाषा संबंधी कठिनाइयों को दूर करते हैं और ऑप्शन डी हमारा यह सभी। तो शिक्षण सहायक सामग्री हमारा क्या करती है? ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करती है, शिक्षण शैली में रोचकता उत्पन्न करती है, भाषा संबंधी कठिनाइयों को दूर करती है। तो ये सारी शिक्षण शैलियाँ ही हमारी मदद करती है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होने वाला है? Option number D. चलिए करते हैं अगले क्वेश्चन का रुख। क्या बताने वाला है अगला क्वेश्चन हमें? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, श्रव्य शिक्षण सहायक सामग्री का साधन नहीं है। ऑप्शन ए रेडियो, बी भ्रमण, सी टेलीफोन और डी ग्रामोफोन। हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सा श्रव्य शिक्षण सहायक सामग्री का साधन नहीं है। सो रेडियो भी है, टेलीफोन भी है, ग्रामोफोन भी है, ये सभी सुनने के लिए काम आते हैं। लेकिन जो ऑप्शन नंबर बी है भ्रमण, वो करेक्ट आंसर नहीं है। फ्रेंड्स प्लीज़ क्वेश्चन को लगाइए और बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर कि हमारे कितने करेक्ट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एटीन, दृश्य श्रव्य सामग्री कैसी नहीं होनी चाहिए?
ऑप्शन ए, जो शिक्षण के उद्देश्य की प्राप्ति में सहायता दे। ऑप्शन बी, सुंदर तथा आकर्षक। ऑप्शन सी, बालक को विचलित करने वाली। ऑप्शन डी, बालकों की रुचि को बढ़ाने वाली। देखिए, इसमें हमसे नेगेटिव में क्वेश्चन को पूछा गया है कि दृश्य श्रव्य सामग्री कैसी नहीं होनी चाहिए। तो हमें इसका आंसर नेगेटिव में देना है कि कैसी हमारी नहीं होनी चाहिए। हमारी ऐसी दृश्य श्रव्य सामग्री नहीं होनी चाहिए जो बालक को विचलित कर दे, उसका जो माइंड है उसका थोड़ा अलग डिफरेंट कर दे, उसको विचलित कर दे, उसका सोचने की कैपेसिटी अलग हो जाए। सो हमें ऐसी दृश्य श्रव्य सामग्री बच्चों को नहीं दिखानी है। चलो next question, question number nineteen, भाषा की पाठ्य पुस्तक के लिए पाठों का चयन करते समय क्या सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? हमें बताना है इसका ऑप्शन नंबर ए, पाठों की संख्या, बी, प्रसिद्ध लेखकों की रचना, सी, ऐसे पाठ जो बच्चों के संवेदना लोक के साथ ही बन सके, ऑप्शन डी, ऐसे पाठ जो अलंकारिक भाषा से युक्त हो। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ क्वेश्चन को कीजिए और हमारे साथ बने रहिए YouTube channel top teachers coaching classes के साथ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन होगा ऐसे पाठ जो बच्चों के संवेदना लोक के साथ ही बन सके। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? ऐसे पाठ जो बच्चों के संवेदना लोक के साथ ही बन सके। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या होने वाला है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक कैसी होती है, हमें ये बताना है। तो भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक ऑप्शन ए अनावश्यक है, ऑप्शन बी एकमात्र संसाधन है, ऑप्शन सी साध्य है और ऑप्शन डी साधन है। तो हमें इसका करेक्ट आंसर बताना है। भाषण शिक्षण में जो भाषा होती है उसके शिक्षण में पाठ्य पुस्तक हमारा कैसा काम करती है, तो वो होती है एक साधन के रूप में। कैसी होती है पाठ्य पुस्तक? एक साधन के रूप में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए, उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी और अभी तक आपने आपको चैनल, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। प्लीज़ फ्रेंड्स पढ़िए, सोना का, जगने का और सब कुछ करने के लिए ज़िंदगी पड़ी है। सिर्फ एक बार सफलता को पा लीजिए, बाद में जो मर्जी में आए वो करना, लेकिन ड्यूटी भी करते रहना। चलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.